हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें study I Q I S Hindi.
नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं वीरत दुबे। आइए जानते हैं Tamil Nadu के पहले जैव विविधता विरासत स्थल के बारे में। Tamil Nadu सरकार ने मदुरई जिले के Melur block में arittapatti को जैव विविधता विरासत स्थल घोषित करने के लिए अधिसूचना जारी की है। यह Tamil Nadu का पहला जैव विविधता विरासत स्थल है जो एक सौ तिरानवे दशमलव दो एक हेक्टेयर क्षेत्र में फैला हुआ है। इसके साथ ही Tamil Nadu सरकार ने मदुरई जिले के मीनाक्षीपुरम गांव को भी जैव विविधता विरासत स्थल का दर्जा प्रदान किया है। पारिस्थितिकी और ऐतिहासिक महत्व से समृद्ध arittapatti और मीनाक्षीपुरम दोनों गांवों में पक्षियों की लगभग 250 प्रजातियां देखी जा सकती हैं। यहां पर पाए जाने वाले पक्षियों में तीन रैप्टर प्रजातियां महत्वपूर्ण हैं, जिनमें Laggar Falcon, Shaheen Falcon और Bonelli's Eagle शामिल हैं। इसके अलावा यह क्षेत्र भारतीय पैंगोलिन, Slender Loris और अजगर जैसे वन्य जीवों का भी आवास है। जैव विविधता से समृद्ध यह क्षेत्र सात पहाड़ियों या inselberg की एक श्रृंखला से घिरा हुआ है जो watershed के रूप में काम करता है। साथ ही बहत्तर झीलों, दो सौ प्राकृतिक झरनों और तीन चेक बांधों को चार्ज करता है। आपको बता दें, सोलहवीं शताब्दी में पांड्य राजाओं द्वारा बनाया गया अनाईकोंडन टैंक भी यहीं पर है। इसके अलावा कई महापाषाण संरचनाएं, रॉक कट मंदिर, तमिल ब्राह्मी शिलालेख और जैन मठ इस क्षेत्र के ऐतिहासिक महत्व को दर्शाते हैं। आपको बता दें, जैव विविधता अधिनियम दो हज़ार दो की धारा सैंतीस के तहत राज्य जैव विविधता बोर्ड की सिफारिश पर राज्य सरकार जैव विविधता विरासत स्थल की घोषणा करती है। इसका उद्देश्य जैव विविधता के नुकसान को रोकना और ऐतिहासिक, सांस्कृतिक और स्थापत्य विरासत को संरक्षित करना है। इससे प्राकृतिक संसाधनों के दोहन में कमी होगी और पर्यावरण के नुकसान से भी बचा जा सकेगा। साथ ही समाज के सभी वर्गों में संरक्षण की भावना को भी बढ़ावा मिलेगा।